दोस्तों इस वक्त आपके स्क्रीन पे मैं आपको एक वीडियो दिखा रहा हूँ वीडियो उस्तर परदेश का है जैसा कि आप जानते हैं कि उस्तर परदेश में निकाई चुनाओ चल रहा है और उसको लेकर काटे की टकर जो है वो देखने को मिल रही है आपको एवजा दू कि उस्तर परदेश में जो विकास का डंका बजाया जा रहा है बीजेपी के तरफ से उस डंके को खड़ने का काम जो है वो समाजवादी पार्टी ने अपने हाथों में ले लिया है और इस विडियो में आपको देखने को मिलेगा कि जो दंका बजे रहा था बीजेपी के तरफ से कि उस्तर परदेश में जबरदस जो है वो विकास हुआ है लेकिन विकास कितना हुआ है या आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा पूली स्क्रीन पे इस वीडियो को देखिए कि किस तरीके से जो गली कुछे है वहाँ पे क्या हाल है किस तरीके से किचल जमी हुई है रास्ते में गड़ा दिखाई दे रहा है आपको और इसको लेकर समाजबादी पार्टी के प्रत्यासी जो है वो लिखल चुकी है गली-गली भूम रही है और अपना परचा बाठते हुए बदा रही कि अपना कीमती बोर्ट जो है वो निकाय चुनाओं में साइकल को दे और भारी मातरा से साइकल को जीत कराए और उस में कीचड़ है वो किस तरिके से लोगों को दिखाया जा रहा कि देखिए यह बीजेपी के डवल इंजिन का विकास है उस्तर पर्देश का जो आपको आपके आखों के सामने देखने को मिल रहा है इस वीडियो में आप देखिए तमाम ऐसे सवाल जो है वो उट रहा है क्य क्योंकि एक तरफ तो यह पीटा जाता है डंका कि उत्तर पर्देश में भारी भारी विकास देखने को मिल रहा है लेकिन होता क्या है जब असलियत दिखाय पड़ता है लोगों को और जब ग्रॉंड रिपोर्टिंग होती है तो पता यह चलता है कि जो गली है उसमें तो ग लेकिन उस्तर पर्देश पूरी दुनिया में साय ने कैसा राज्य होगा कि जहां मैं प्लाइ ओवर के नीचे से अगर आप उपर देखेंगे तो आपको आस्मान दिखेगा क्योंकि प्लाइ ओवर में गड़्डा दिखाई दे रहा था ये वीडियो भी बहुत तेजी से ब पड़ा हुआ है और जब लोग नीचे से देख रहा है तो लोगों को आस्मान दिख रहा है आप किस तरीके से देखते हैं खबरों को और इस वीडियो को जो आपको दिखा रहा है प्लाइ ओवर के नीचे से आस्मान इसके बारे में आप अपनी राए कमेंट बॉक्स में ज